हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission with Aakash में। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में यूपीपीसीएल लेखा लिपि की परीक्षा में कंप्यूटर से कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। ये सभी ऐसे प्रश्न हैं जो यूपीपीसीएल 2015 की परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको कंप्यूटर में क्या पढ़ करके जाना है। पहला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी आउटपुट युक्ति नहीं है? मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर, कीबोर्ड। दोस्तों इस टाइप के प्रश्न पढ़ लीजिएगा, कौन सी इनपुट युक्ति होती है, कौन सी आउटपुट युक्ति होती है। चलिए इसका सही आंसर देखते हैं। दोस्तों मॉनिटर ये आउटपुट है, प्रिंटर ये भी आउटपुट है, प्लॉटर ये भी आउटपुट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कीबोर्ड, ये आउटपुट युक्ति नहीं है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया था। कंप्यूटर में त्रुटि को निम्नलिखित भी कहा जाता है, debug, cursor, bug, none of these. Computer में त्रुटि को निम्नलिखित भी कहा जाता है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बग। ठीक है, चलिए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया था। टेक्स्ट को इटैलिक बनाने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है? Control U, control I, control T, control F. चलिए इसका सही आंसर बताते हैं ऑप्शन बी। दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे गए थे कंप्यूटर से, अगर आपका बेसिक ये तैयार है तो आप इजीली कंप्यूटर का क्वेश्चन कर सकते थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई देने वाले ब्लिंकिंग सिंबल को क्या कहते हैं? Mouse, hand, cursor, logo. दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पर इस प्रकार का चिन्ह दिखाई देता है जिसे कर्सर कहते हैं। ठीक है, देखिए इतने सिंपल क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन, किसी डॉक्यूमेंट के एडिटिंग ग्रुप में फाइंड द्वारा किसे सर्च किया जाता है? Characters, text, symbols, none of these. किसी डॉक्यूमेंट के एडिटिंग ग्रुप में फाइंड द्वारा किसे सर्च किया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सिंबल्स को। ओके, नेक्स्ट। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन यूपीपीसीएल 2015 की परीक्षा में पूछे गए थे। एक्सेल में कोई भी फॉर्मूला सदैव निम्नलिखित से शुरू होता है। ऑप्शन है परसेंटेज, ऑप्शन बी है ऐड, ऑप्शन सी है इक्वल, ऑप्शन डी है माइनस। एक्सेल में कोई भी फॉर्मूला सदैव इक्वल से शुरू होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आपको एक पता चल जाएगा कि आपको कंप्यूटर में कैसे प्रश्न पढ़ करके जाना है। सातवां क्वेश्चन है वन बाइट इक्वल टू। दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है कंप्यूटर में, आगे भी पूछा जाएगा। One byte equal to eight bit, sixteen bit, thirty two bit, sixty four bit. चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन ए एट बिट। अगला क्वेश्चन है, कर्सर के बाईं ओर से कैरेक्टर डिलीट करने के लिए कौन सी की होती है? Home, back space, delete, end. Cursor के बाईं ओर से कैरेक्टर डिलीट करने के लिए कौन सी की होती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बैक स्पेस। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों ये हमारी कंप्यूटर की दूसरी सीरीज़ है। हमारी पहली सीरीज़ देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर मैंने लिंक प्रोवाइड कर दी, वहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो की PDF चाहिए तो मैंने टेलीग्राम की लिंक प्रोवाइड कर दी है, आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, वहाँ से आपको वीडियो की PDF मिल जाएगी। ठीक है, आइए देखते हैं नवा क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी है? Hard disk, ROM, RAM, floppy disk. इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रैम, जिसका फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, दसवां क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्तुति आलेख सॉफ्टवेयर है? प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स। चलिए देखते हैं option, M S Windows, M S Word, M S PowerPoint, M S Excel. दोस्तों प्रेजेंटेशन कर सकते हैं हम option C M S PowerPoint में। ठीक है, अगला question, one M B equal to प्रत्येक कंप्यूटर में रैम की मात्रा। ऑप्शन बी है एक हज़ार चौबीस के बी, ऑप्शन सी है एक हज़ार बाइट, ऑप्शन डी है one billion byte. One M B equal to क्या होता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल basic computer पूछा गया था। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एक हज़ार चौबीस के बी। अगला क्वेश्चन, दोस्तों आपके मन में किसी प्रकार का प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, उसका आंसर आपको हम जरूर देंगे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, जहां हम आपको वीडियो की PDF प्रोवाइड करेंगे। उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। एम एस वर्ड में फाइल खोलने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? Control N, control O, O N. M S Word में फाइल खोलने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कंट्रोल ओ। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एम एस वर्ड में गो टू मेनू के लिए शॉर्टकट की है। Control C, control G plus T, control G, control del. M S Word में गो टू मेनू के लिए शॉर्टकट की है। इसका सही आंसर है option C, control G. Okay दोस्तों, इससे पता चल रहा होगा आपको कि कंप्यूटर में कैसे प्रश्न आए थे और कैसे प्रश्न आगे भी पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शॉर्टकट की भी याद कर लीजिएगा अच्छे से, फुल फॉर्म भी याद कर लीजिएगा। A L U is the part of C U, C P U, memory, none of these. दोस्तों यहाँ पूछा जा रहा है ए एल यू किसका पार्ट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी पी यू। ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला question, redo is done by, redo का शॉर्टकट की पूछा जा रहा है यहाँ पे, control Z, control Y, Z Y. Redo is done by control Y. Okay, and undo control Z. ठीक है, रीडू के लिए कंट्रोल वाई, अंडू के लिए कंट्रोल जेड। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी कंप्यूटर से संबंधित। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। दोस्तों आप लोगों का सपोर्ट रहा तो बहुत जल्दी आप लोगों से लाइव मुलाकात होगी, आप लोगों की लाइव तैयारी करवाएंगे। अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके वीडियो को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिए। जिन्होंने नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।